असलाम अर्यकुम बच्चों कैसे हैं आप सब आज आप लोगों ने अपनी मैस की बुक निकालनी है हमने बुक फिल करनी है पेज नंबर 41 पर ठीक है यहां पर आप देखें ज्वाइनिंग दर डॉट्स आपने क्या करना है जी नीचे देखें कहते हैं ज्वाइन दर नंबर आपके पास सिर्फ वन्स ही यानि के सिंगल नंबर आपके पास यूज होता है पहले भी मैं आपको बता चुकी हूं लेकिन जब आपके पास टैन आता है तो आपके पास ये दो डीजी डोडा तो ही के एक वन का हो जाता है एक जीरो का ठीक है उसके बाद देखें पेज नंबर 43 देखें बेटा हो गयता है ज्वाइन दर डॉट्स और राइट दर नंबर आपने ये जो डॉट्स हैं आपने क्या करना है जी डोइन जोइन करना है और फिर आपने ये नंबर लिखने है ठीक है ये सारा आपने इस तरह से खुद फिल करने हैं मैं जस्ट आपको हिंट दे रही हूँ यहाँ पर देखेंगे तर राइट दर नंबर एंड ड्रा लाइन इन गीवन स्पेस यहाँ पर आप आपने 5 लाइन ड्रा करनी है 6 है तो आपने 6 लाइन ड्रा करनी है 7 है तो आपने 7 लाइन ड्रा करनी है ठीक है 7 है 1 2 3 4 5 6 है हाँ जी 8 है तो आपने 8 लाइन ड्रा करनी है 1 2 3 4 5 6 7 8 ठीक है 9 है तो आपने 9 लाइन ड्रा करनी है 1 2 3 4 5 6 7 8 9 और 10 है तो आपने 10 लाइन ड्रा करन यहां पर देखें पर इस तरह से करक करना है सारा आपने यहां पर देखें स्टिक्स एंड बंडल में आपके पास 10 स्टिक्स हैं और एक वन ठीक है कितना हो गया 10 और 11 ठीक है इसे आपने वह जो है मिलाना है ठीक है ट्रेस करना है उसके बाद देखें जी एक वंडल में कितनी स्टिक्स हैं 10 ठीक है और उसके बाद कितने 3 10 और 3 13 ठीक है इस तरह से और एक वंडल में कितनी जी 10 1 2 3 4 इधर 10 आ गया ठीक है 10 के बॉक्स में और 11 के बॉक्स में क्या आएगा 14 4 सोरी ठीक है इस आपके नंबर जो है वो कौन सा बने 14 नेक्स देखें जी ये 10 है 1 2 3 4 5 10 के बॉक्स में 10 लिखेंगे और इधर आपने 5 लिखना है तो कितना बनेगा 15 बात समझ आ गई होगी आपको आगे आपने हुद से जो करना है काम इसका बुक का आपके जो है ना प्रैक्टिस करनी है 45 प पेजने नंबर ठीक है और 47 यहां तक आप लोगों ने फुद से करना ये नेक्स्ट हमागे करेंगे फिर को में क्या करना है आप लोगों ने टेबल ओव एथ ठीक है डेबल ओफ एट आपनी फिर्ट करना है यह आपको प्राइड़े को सब्मिट करना है यह ऑमवर्क एज टेबल आप लिख रहे हैं ना होमवर्क में इन्हें याद भी करते रहने साथ साथ ठीक है अला आपीज